नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जो अभी section 206AB CCA की कंप्लायंस चेक के बारे में आया था कि आपको अगर किसी पार्टी का बायर हो, आपको टीडीएस काटना है या टीसीएस कलेक्ट करना है जो कि डबल रेट से हो सकता है, तो एक कंप्लायंस चेक के लिए कल सर्कुलर आया था कि अब आपको उससे आईटीआर मांगने की जरूरत नहीं है, आप पोर्टल पे जाके ही चेक कर सकते हो कि वो स्पेसिफाइड पर्सन 206AB और सीसी वाला है या नहीं है। तो वो यूटिलिटी, वो फंक्शनैलिटी अब चालू हो चुकी है। आज मैं आपको पूरी उसकी live video करके दिखाऊंगा कि कैसे वो फंक्शनैलिटी आप चालू कर सकते हो। पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, उसके बाद आप चेक कर सकते हो। तो ए ए टू लेके जेड तक पूरी प्रोसेस कंप्लीटली इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। लेकिन वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूले दोस्तों। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको लॉगिन करना है इनकम टैक्स के पोर्टल पे। आपको लॉगिन करना है ना कि इस बार पैन नंबर के साथ, आपको करना है जी लॉगिन टेन नंबर के साथ। जी हाँ, आपको टेन नंबर के साथ लॉगिन करना है। टेन नंबर के साथ जैसे आप लॉगिन करोगे, मैं ये लॉगिन कर रहा हूं, आपको टेन नंबर के साथ लॉगिन करना है। टेन नंबर के साथ लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है पेंडिंग एक्शंस पे और जाना है रिपोर्टिंग पोर्टल पे। पेंडिंग एक्शंस पे, रिपोर्टिंग पोर्टल पे करना आपको प्रोसीड। जी हाँ, प्रोसीड करने के बाद यहां पे आगे आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूं। पेंडिंग एक्शंस में, पेंडिंग एक्शंस में रिपोर्टिंग पोर्टल में हमें आना है। काफी सारे ऑप्शंस यहाँ पे आ रहे हैं आपके सामने, लेकिन हमें जाना है जो पेंडिंग एक्शन है उसमें रिपोर्टिंग पोर्टल में गए, प्रोसीड पे क्लिक किया। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद चार ऑप्शन आ रहे हैं, न्यू रजिस्ट्रेशन, एसएफटी, तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको कंटिन्यू करना है। उसके बाद फॉर्म टाइप आपको कंप्लायंस चेक सेलेक्ट कर लेना है और इंडिविजुअल एचयूएफ ऑटोमेटिकली आ गया स्टेटस, और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपको फिलहाल एंटिटी पैन नंबर ये डालने नहीं देगा, आपको यहाँ पे एंटिटी नेम और पेन नहीं डालने देगा, आपको एड्रेस डालने देगा। तो आपको एड्रेस डाल के ऐड प्रिंसिपल ऑफिसर पे क्लिक करना है। तो मैं आपके सामने एड्रेस डाल रहा हूं दोस्तों, हो सकता है बीच में कहीं ना कहीं इसमें एरर भी आ सकती है क्योंकि मुझे भी एरर आई थी, लेकिन ठीक है, अब आपको जो प्रोसेस बताने जा रहा हूं आपको एरर नहीं आने वाली है। तो जो भी आपका एड्रेस है आप वो एड्रेस डालिए। तो ये हम एड्रेस डाल देते हैं इनका। ये एड्रेस, ये एड्रेस डालने के बाद ऐड प्रिंसिपल ऑफिसर पे क्लिक करना है। अब ऐड प्रिंसिपल ऑफिसर पे जैसे आपने क्लिक किया उसके बाद आपके सामने प्रिंसिपल ऑफिसर की डिटेल ओपन होगी। अब, अब आप यहाँ पे पैन नंबर डाल पाओगे। जैसे ही आप पैन नंबर यहाँ पे डालोगे बाकी की ऑटोमेटिकली डिटेल इसमें आ जाएगी दोस्तों। और कौन-कौन सी डिटेल आपको डालनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको पैन नंबर डालना है। पैन नंबर डालने के बाद मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के अलावा बाकी सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। ये हमने पैन नंबर डाला, ये देखिए सारी डिटेल यहाँ पे आ चुकी है, आप देख सकते हो। केवल और केवल मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको डालनी शेष रह गई है दोस्तों।
इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके पास एक मेल आएगा दोस्तों। ये आपके पास एक्नोलेजमेंट डाउनलोड हो गई है, ये ये आप, आपने सबमिट कर दिया, ये आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो गया है। यहां से आप डाउनलोड एक्नोलेजमेंट कर सकते हो। ये एक्नोलेजमेंट हमने डाउनलोड करी आपके सामने, ये डाउनलोड रजिस्ट्रेशन रिक्वेस्ट एक्नोलेजमेंट आपके सामने ये आ चुकी है। अब साथ में आपके पास एक मेल भी गया होगा, जी हाँ, एक मेल भी आपके पास गया होगा। तो हम चेक करते हैं वो मेल। मेल आने में थोड़ा समय लग सकता है। ये मेल, ऐसा मेल आ गया है I T D R E या इनका। इसमें आपके पास one time password login ID आया होगा और लॉगिन लॉगिन आईडी तो आपका पैन नंबर है और टेम्पररी पासवर्ड आ गया होगा। यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है, इस लॉगिन के ऑप्शन से आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हो आपको, या फिर report inside dot G O V dot in पे भी जा सकते हो। तो ये हम जा रहे हैं, अब इस वाले पेज पे आ गए हैं, हमें लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको पैन नंबर डालना है और आपका पासवर्ड एंटर करना है। आप ध्यान रखना है, यहाँ पे कॉपी पेस्ट आप नहीं कर सकते हो। जैसे आप लॉगिन करोगे यहाँ पे आपको करंट पासवर्ड डलवाएगा और नया पासवर्ड आपको रीसेट करना है। तो ये आप रीसेट कर लोगे पासवर्ड। क्या क्या इसमें पासवर्ड की पॉलिसी आप यहाँ से चेक कर सकते हो, कौन कौन से कैरेक्टर इसमें अलाउड है। ये पासवर्ड लॉगिन करने के बाद ये पासवर्ड आप पासवर्ड रीसेट कर लेना है। पासवर्ड रीसेट करने में हो सकता है टाइम लगे तो आप उसको रिफ्रेश कर लेना। तो ये पासवर्ड आपका रीसेट हो चुका है। पासवर्ड रीसेट होने के बाद हम इसको लॉगिन करेंगे। जैसे आप लॉगिन करोगे आपको फॉर्म टाइप सेलेक्ट करना है, कंप्लायंस चेक, ये इसमें से आपको आपका टीडीएस नंबर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप टीडीएस नंबर सेलेक्ट करोगे, प्रोसीड करोगे, यहाँ कंप्लायंस चेक फॉर सेक्शन का ऑप्शन आ रहा है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कंप्लायंस चेक फॉर सेक्शन, इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है दोस्तों। जी हाँ, अब आप पहुंच चुके हो इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन है, पेन सर्च और बल्क सर्च। पेन सर्च कर रहे हैं, पेन नंबर डालना है जिस भी पार्टी को आपका सर्च करना है, कैप्चर डालना है और सर्च के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे हमने सर्च किया आपके सामने आ चुका है, नाम आ चुका है उस पार्टी का, पेन अलॉटमेंट डेट आ चुकी है, पेन आधार से लिंक है या नहीं है, और 206AB और सीसीए के लिए स्पेसिफाइड है या नहीं है। अगर नो आ रहा है तो आपको नॉर्मल रेट से डिडक्शन करना है, और अगर नो नहीं आ रहा है तो डबल रेट या जो भी सेक्शन में रेट दी हुई है अकॉर्डिंगली आपको डिडक्शन करना है। ऐसे 206A में आपको कलेक्शन करना है उसका टीसीएस का। यहाँ से आप पीडीएफ फॉर्मेट भी डाउनलोड कर सकते हो और बल्क सर्च में जाके आपको एक टेम्पलेट मिलेगा, उस टेम्पलेट में आप सारे पेन नंबर डाल के बल्क सर्च भी कर सकते हो। पीडीएफ कैसे दिखेगी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। सबसे पहले एक्सेल बल्क सर्च में ये पीडीएफ डाउनलोड हो चुकी है। बल्क सर्च में डाउनलोड सीएसवी टेम्पल टेम्पलेट, इसमें मैं आपको दिखाता हूँ क्या फॉर्मेट है। केवल और केवल पेन नंबर लिखा हुआ आ रहा है, तो आपको पार्टी के जितने भी पेन सर्च करने हैं वो पेन नंबर डालिए। यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 जो भी जितने भी पेन है वो पेन आप डालिए और अपलोड कर दीजिए, आपको बल्क सर्च करके भी दे देगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो पीडीएफ हमने डाउनलोड करी है वो कैसी दिखने वाली है। ये आपके सामने पीडीएफ दोस्तों, या पीडीएफ देख सकते हो। इसमें नेम आ गया, पेन नंबर आ गया, लिंक्ड आ गया और स्पेसिफाइड नो आ गया। तो आई बिलीव अब आपके लिए बहुत आसान हो गया होगा। आपको ये video पसंद आया होगा दोस्तों। इस video में बनाने से पहले आधे घंटे हमने पूरी कोशिश करी थी, उसके बाद हम आपको ये video बना पाए हैं। आई बिलीव आपको ये video पसंद आया होगा। ये पहला video होगा अभी तक का यूट्यूब पे आपको लाइव दिखाते हुए। तो चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं नए video में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।